राहत इंदौरी, एक ऐसे शायर जो न केवल भारत में मशहूर थे, बल्कि उनकी शायरी विदेशों में भी काफ़ी पसंद की जाती थी। राहत इंदौरी का जन्म 1 जनवरी 1950 को इंदौर, मध्य प्रदेश में हुआ। उनके पिता का नाम रफ़तुल्लाह कुरैशी था, जो कि कपड़ा मील में कर्मचारी थे। माता का नाम मकबूल उन निशा बेगम था। उन्होंने दो बार शादी की थी। उनकी पत्नियाँ अंजुम रहबर उन्नीस सौ अट्ठासी से उन्नीस सौ तिरानवे और सीमा राहत है। उनके बेटों का नाम फैज़ल राहत, सतलज राहत तथा उनकी बेटी का नाम शिल्बी इरफान है। उनकी प्रारंभिक शिक्षा नूतन स्कूल इंदौर से है। उन्होंने इस्लामिया कलीमिया कॉलेज इंदौर से सन उन्नीस सौ तिहत्तर में अपनी स्नातक की पढ़ाई पूरी की और सन 1975 में बरकतुल्लाह विश्वविद्यालय भोपाल से हिंदू साहित्य में एमए किया, जिसके बाद उन्नीस सौ पचासी में मध्य प्रदेश के भोजमुक्त विश्वविद्यालय से उर्दू साहित्य में पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। राहत इंदौरी ने देवी अहिल्या विश्वविद्यालय इंदौर में उर्दू साहित्य के प्राध्यापक भी रह चुके थे। राहत इंदौरी ने महज उन्नीस वर्ष की उम्र में शेर पेश करने शुरू कर दिए थे। देश विदेश में उनकी शायरी के बहुत से मुरीद हैं। राहत इंदौरी की शायरी का अंदाज़ बहुत ही दिलकश होता है। वो अपनी लोकप्रियता के लिए कोई ऐसा सरल रास्ता नहीं चुनते जो शायरी की इज्जत को कम करता हो। राहत जब गज़ल पढ़ रहे होते हैं तो उन्हें देखना और सुनना दोनों एक अनुभव से गुजरना है। राहत के भीतर एक और राहत इस वक्त महफिल में नमूदार होता है और एक तिलिस्म सा छा जाता है। राहत के मुशायरे ऐसे हरफनमौला हैं जिन्हें आप किसी भी क्रम पर खिला लें, वो बाजी मार ही लेंगे। उनका माइक पर होना ज़िंदगी का होना होता है। यह एहसास सुनने वालों को बार बार मिलता है कि राहत रूबरू है और अच्छी शायरी सिर्फ और सिर्फ इस वक्त सुनी जा रही है। राहत इंदौरी ने न केवल शायरी बल्कि उनके गाने भी बहुत प्रसिद्ध हैं। आज हमने दिल का हर किस्सा, तुमसा कोई प्यारा कोई मासूम नहीं, खत लिखना हमें खत लिखना, रात क्या मांगे एक सितारा, दिल को हज़ार बार रोका, एम बोले तो मैं मास्टर, धुआं धुआं, ये रिश्ता क्या कहलाता है, चोरी चोरी जब नजरें मिले, देखो देखो जानम हम दिल, नींद चुराई मैंने मुर्शिदा, ये कुछ ऐसे गाने हैं जो बहुत प्रसिद्ध हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.